चुले इसके बाद एक अभी हमने का किया कि उस particular person को find out कर रहे थे बैनर जी बाबु को और बैनर जी बाबु के after जो node था उसको delete कर रहे थे अब हमके किसका उल्टा करेंगे बैनर जी बाबु को find out करेंगे और इनके previous जो node है उस node को delete करेंगे तो अप्लिक लिजिए deleting a node previous to a given node या given value ठीक है चले इस picture को फ्रॉस और modified को दिया जा रहा है ओके देखे इसको तो सो modify किया गया है अब हम क्या करेंगे एक particular node को find out किया जाएगा और उसके ठीक जो previous node होगा उसको डिलेट किया जाएगा इस केस में हम वर्मा जी को find out करेंगे ठीक है और वर्मा जी के previous node है बैनर जी बाबू उनको फ्लैट से निकाल देंगे पूलेंगे जाओ अपना बुड़े पिस्वस बांदो और फ्लैट से निकल जाओ मिंस लिंक डबली लिंक लिस से उस node को डिलीट कर देंगे तो चलिए सबसे पहले में क्या करना पढ़ेगा वर्मा जी को find out करना पढ़ेगा कि उस अपार्टमेंट में वर्मा जी का फ्लैट कौन सा है और जैसे ही आप वर्मा जी के फ्लैट को find out करेंगे तो ठीक उसके प्रिसीडिंग जो फ्लैट है वहां आपका बैनर जी बाभू रहते हैं उनको हम डिलीट करेंगे आईए इसी अल्गोडिसम को मोडिफाई किया जाए वाइल पीटियार डेटा नॉट इक्वल टू बैनर जी बाभू find out कर रहा है इसके समें हम वर्मा जी find कर रहा है कि वर्मा जी जैसे ही हमको मिलेंगे उनकी प्रिवियस नोट को डिलीट किया जाएगा है तो यहां चलो इसको ही डिलीट को देखे प्रिटियार डेटा नॉट एक्वल टू वर्मा अगर वर्मा जी हमें नहीं मिलते हैं तम प्रिटियार निक्स्ट करेंगे यह लूप टर्मियाट उतार रहेगा और इस लूप पे जैसे ही स्टार्ट होगा देखेगा प्रिटियार यहां आ चुका है अपने पहले भी बहुत बढ़ किया हुआ है अब देखें पिछले में हम क्या कर रहा थे एक वैरियेबल ले रहा थे और उसमें जिस नोड को डिलीट करना है उसका एड्रे से दर रहते हैं ताकि फ्रे पूल को उस एड्रेस को या उस मेमोरी लोगेशन को रिटर्न के जा सके तो सिमिलरली हमने वर्मा जी को फाइंड किया और वर्मा जी के पहले और प्रिवियस नोड को डिलीट करना है तो बैनेट जी बाबू का जो फ्लैक नंबर है उसको हम एक पॉइंटर वै सेव है या आप कह सकते हैं पी टी आर के प्रिवियस में सेव है ठीक है तो अब एक वैरेबले लिजें डेल नोड ऑके और उसको आप एसाइन कीजिए अपने इस थ्री एंडेट फ्लैट नंबर का एड्रेस जो कि आपका स्टोर है पी टी आर के प्रिवियस में पी अबनली खरी कि यह अबने लुट का गश्यूअ फ्रीयस में स्टो प्रिवियस में प्रिवियस्टेग्ष इस थे प्रिम्ट्व misschien अबने आर्पलियस थैंकित की न्स्यू है इस विis और रह में चॐ चृब़्यस ना करें अबरें बने हूऽ है निलनोड का प्रिवियंस दिस मन इसके निक्स पाट में आप इसका इड्रस साइं की जीकिना तो दिए ओके देखिए डिलनोड का जो प्रिवियंस से प्रिवियंस का जो नेक्स्ट है उसमें आप पीटीर को एड्रेस को साइन कीज़ेगा कहने का अर्थ हुआ इस यूर करेंटली डेल नोट इस डेल नोट डेल नोट का जो आपका प्रीफियस है इस पाट एक इसके अड्रेस को होड़ के रखा है सर्मा जी के अड्रेस को ठीक है अब डेल नोट का प्रीफियस इसमें आपके सर्मा जी के नोट को डेल नोट कर रहा है अब इस सर्मा जी के नोट के नेक्स्ट में आप किसका अड्रेस डेएगा वर्मा जी का मेंज पी टी आर तो डेल नोट प्रीफियस इस नोड इस नोड के नेक्स पार्ट में हम यहां पर आप किसका आत्रे सुझेगा वर्मा जी का means PTR तो यह आपका यहां से हट जाएगा और सिंप्ली आपका यहां यहां से हटके इस नोड के पास आ गया ठीक है holding the address 312 अब ती अपको क्या करना पड़ेगा वर्मा जी को आपको सर्मा जी का address जेना पड़ेगा means डेल नोड के पास जाएए आप डेल अब वर्मा जी का address सर्मा जी का address देखे पी टी आर का जो प्रीवीव है वहां पर आपको और डेल नोड के प्रीवीव पार्ट को देना पड़ेगा डेल नोड का जो प्रीवीव है इस इस तो डेल नोड प्रीवीव इस वन दिस वन होल्डिंग एड्रेस ओफ सर्मा जी यह आपको किसको दे रहा है पी टी आर के प्रीवीवीव को ओके मिन्स वर्मा जी का जो यह प्रीवीव पार्ट है इसमें आपके सर्मा जी का अगरेस कोंटे इन होगा जो की आपका दे नोड के प्रीवीव में देखि बार जो कि आपके सर्मा जी का फ्लाट फ्लैट फ्लैट नंबर है इसको आपको अबिची के प्रीविवीवस में करना है यहां आपका है साइन होगा 258 ओके आपकर देजिक्यूशन ओब इस लाइन यह आपका यहां से हट जाएगा और यह आपका सर्मा जी के फ्लैट को एड्रेस को गोड़ गगे रखेगा और सिंप्ली आप फ्री कर देजिए होई गया फ्री डेल्लोड और स्टेप नमर एट एग्जिक्यूशन ओके स्टेप नमर आपको सर्थ ठीक से लिख लिजेगा फ्री के बाद यह मैंने इस पूरे वाइल यूप को मैंने फ्री स्टेप नमर में लिखा है 45678 सो गोटी स्टेप एट ठीक है जैसे आपने फ्री डेल्लोड किया यह नोड़ आपका फ्री फूल्ल के पास चला गया अब देखें पा रहे हैं कि वर्मा जी के पहले जो नोड़ था वह डिलेट हो चुका है सर्मा जी के पास वर्मा जी का एड्रेस हैं और बर्माजी के पास सरमा जी के खाशनयाच स Wish का और यह तो जैसा है वैसा ही है इसमें हमने कुछ भी चैंजनल नहीं किया है तो आज के लिए इतना हिरा और रहते हैं तो आज आप लोग already कि को कैसे तिस से बाहर मिकालते हैं तिन में से आपने पहला देखा कि जो फुर्स्ट फ्लैट में पढ़ा हुआ है यह जो फस्ट नोड है उसको कैसे इस आप आपका last flat का honor है उसको कैसे निकालिएगा means last node को कैसे निकालिएगा उसके बाद आपने देखा कि किसी एक particular person को find out कीजिए और उस person के बाद जो person है उसको आप प्लैट से बाहर निकाल देजिए ठीक है उसके बाद हमने ये last देखा इसमें हमें क्या कर रहे थे एक particular person को find out कर रहे थे और उस person के चार केसे सापने देखें माझने ये ये आपके वर्मा जी थे ठीक है वर्मा जी के after और ये before इस case में हमें क्या किया वर्मा जी के ठीक पीछे जो नोड था उस नोड को फ्लैट से बाहर निकाला तो चार्ट कर रहे के डिलीट ऑपरेशन तो आपके इंशर्ट और डिलीट डबल लिंक लिस्ट में कैसे आप इंशर्ट कीजिएगा और कैसे डिलीट कीजिएगा यह दोनो क्लियर हो गया नेक्स्ट क्लास में इसका इंप्लीमेंटेशन किया जाएगा ओके चलिए और आपके साहद चार्ट शॉर्माश और होंगे तो इस लिंक लिस्ट उन्हें साब पहला पढ़िए गाउंगा मैंजी हेडर लिंट इससम देखेंगे हेडर लिंक लिस्ट को यह द है एक्जाम में भी आता है इस पोली नोमियल एक्स्प्रेशन तेक है उसको देखेंगे इसके बाद ट्री स्टर्ट के जाएगा और ग्राफ तो आज के लिए इतना ही अब हमारे जो online viewer है उनके लिए आप हमें लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं यसको चैनल को ताकि आप हमारे साथ बने रह सकें आज के लिए आप सभी का धन्यवाद चलिए अब आपके जो भी डाउस है वो के लिए करवा लिजिए